सिर्फ एक चम्मच नमक की सहायता से पीतल और तांबे के एकदम गंदे बर्तनों को में एकदम साफ करने के लिए आपको बेहतरीन सा उपाय बता रही हूँ दोस्तों।
एक सेकेंड।
ढेर सारे बर्तनों को आप पाँच मिनट में चमका सकते हो एकदम जादुई तरीके से। बेहद ही आसान सा उपाय है। जब आप इसे आजमाएंगे ना तो आप हैरान रह जाएंगे दोस्तों कि इतना ज़्यादा यूज़फुल नुस्खा हमने पहले कभी नहीं देखा। बेहद ही आसान और कम चीज़ों के इस्तेमाल से हम इन बर्तनों को साफ़ करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें लगेंगी। बहुत ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल इसमें नहीं होगा, सिर्फ दो चीज़ें आपको लगेंगी और दो चीज़ों के ही इस्तेमाल से आप जो है अपने चाहे कितने ही गंदे बर्तन हो, चाहे कितने ही समय से आपने साफ़ नहीं किए हो, एकदम चमकीले बर्तन निकल कर आएंगे, जैसे अभी आप खरीद कर दुकान से लेकर आए हैं। जैसे अभी नवरात्रि आने वाली है दोस्तों, चैत्र नवरात्रि, कहीं कहीं पे इसको बसंत नवरात्रि के नाम से भी जाना जाता है। तो आपके यहाँ इसको किस नाम से जानते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और कहाँ से आप हमारा वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। सबसे पहले तो हमने यहाँ पे एक चम्मच नमक ले लिया है। आप कौन सा भी नमक ले सकते हो, जो रेगुलर नमक आप इस्तेमाल करते हो घर में। मेरे पास पिंक सॉल्ट है तो मैंने पिंक सॉल्ट का इस्तेमाल किया है। आप जो वाइट नमक आता है रेगुलर उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। दूसरी चीज़ हमारे पास है दोस्तों यहाँ पे सिट्रिक एसिड, यानी कि नींबू सत, ये आपको लेना है। बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है, सिर्फ एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे आप ले लेंगे। ये समझिए अगर आप खरीद कर लाते हैं ना तो पाँच रुपये में आपका नींबू सत आ जाएगा और आपका जो आप इससे ढेर सारे बर्तन साफ कर सकते हो। आगे मैं आपको दिखाने वाली हूँ, बहुत सारे बर्तन इससे साफ हो जाते हैं। दोनों चीज़ों को अच्छे से आप मिला लेना और इसमें आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल भी नहीं करना है। और ये नुस्खा ऐसा है कि आप देखेंगे कि बर्तन जैसे ही इसके टच में आएगा ना वैसे ही बर्तन क्लीन हो जाएगा दोस्तों, चाहे कितना ही गंदा क्यों ना हो। जैसे बाज़ार में पीताम्बरी वगैरह मिल जाती है साफ़ करने के लिए, लेकिन उसको हमें बहुत ज़्यादा घिसना पड़ता है और साथ के साथ वो महंगी भी बहुत आती है। वही काम आपका यहाँ पे जो है सिर्फ पाँच रुपये में हो जाता है और एकदम कम टाइम में, टाइम तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। अब अगली चीज़ इसमें क्या मिक्स करेंगे वो करना है इसमें हमें गर्म पानी मिक्स। दोस्तों अच्छे से पानी को आप गर्म कर लें और फिर इसके अंदर डाल लें। जैसे आपने एक चम्मच नमक लिया है, डेढ़ चम्मच आपने नींबू सत लिया है, तो इसके अंदर आप एक गिलास तक पानी डाल सकते हो। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, एक गिलास से थोड़ा कम ही होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि 200 सौ एम एल के जितना पानी इसमें आपको ऐड कर लेना है। पानी डालने के बाद में और इसको अच्छे से मिला लेना। जैसे ही ये पूरा मिल जाएगा ना, गर्म पानी है तो इसको घुलने में टाइम नहीं लगता है, तुरंत ही ये घुल जाता है दोस्तों। और यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगी, जब भी आप इस पानी को गोल बनाए ना तो आपको क्या करना है, कोई कांच का बाउल लेना है दोस्तों। स्टील के बर्तन में ना करें, नहीं तो स्टील के बर्तन में भी काले काले निशान पड़ जाएंगे।
ये जो मेरा बर्तन है ना, मैं इनको इसी तरह के नुस्खे के लिए इस्तेमाल करती हूँ। ये मेरा रेगुलर इस्तेमाल का नहीं है। अगर आप अच्छे बर्तन में, स्टील के में, सिल्वर के में जो है इसको गोल लेंगे ना तो उसमें भी निशान पड़ जाएंगे, इसलिए ये बात आपको ध्यान रखनी। कांच के बर्तन में आप इसे गोल कर इस्तेमाल करना तो कांच के बर्तन पे इसका जो है इफेक्ट नहीं होता है। अब जो हम बर्तन साफ करने वाले हैं वो आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये लोटा एकदम गंदा हो गया है, अंदर से काई सी जम गई है इनके अंदर और ऊपर से भी पूरी डार्क लेयर आ गई है। आप देख रहे हैं कलर तो दिख ही नहीं रहा है कि ये तांबे के हैं या पीतल के हैं। और ये मेरे हाथ में है, ये है पीतल का छोटा गिलास। मैं भगवान जी के लिए ये बर्तन इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मैं इनको साफ करती रहती हूँ। तो ये ज़्यादा गंदे नहीं है, लेकिन जैसे लोटा और ये छोटा वाला लोटा आप देख रहे हैं, बाकी प्लेट आगे मैं आपको दिखाऊंगी, ये रखे रहते हैं ना, काफ़ी टाइम से इस्तेमाल नहीं होते हैं क्योंकि दूसरे बर्तन रेगुलर में इस्तेमाल होते रहते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। जैसे कोई तीज त्यौहार आता है फिर हमें सारे बर्तनों की ज़रूरत पड़ती है, तो आप इस तरीके से झटपट, चाहे छः महीने से रखा हो आपका बर्तन एकदम ख़राब हो गया हो, तुरंत साफ़ हो जाएगा। जैसे गिलास में आपने चमक देखी, चमक उठा है, और ये लोटा देखी, पूरी मोटी सी लेयर इसके ऊपर बनी हुई है, लेकिन जैसे ही इस पानी को ये टच करेगा ना, तुरंत ही ये एकदम साफ़ होने लगेगा। आपको हाथ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए एकदम जादुई तरीके से साफ़ हो जाता है, आपको एकदम मैजिक के जैसा लगेगा जब आप इसे साफ़ करेंगे तो। तो इसको आपको पानी में बस थोड़ी सी देर रखना है, यानी तीस सेकेंड, फिर इसकी साइड पलट दें, या फिर आप थोड़ी जो मैंने सामग्री ली है इसकी क्वांटिटी बढ़ाकर आप इसे ज़्यादा भी बना सकते हो। अगर आप ज़्यादा बहुत सारे बर्तन साफ़ करना चाहते हैं तो इसमें आपके आठ दस बर्तन साफ़ हो जाएंगे। फिर ये पानी थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, तो अगर आपको लगे ना इसको और बर्तन साफ़ करने हैं तो इसको हल्का सा आप वापस से गर्म करके ले सकते हो और वापस से आप इसमें बर्तन और भी साफ़ कर सकते हो। अब ये लोटा देखिए कितना गंदा हो गया है और अंदर से भी पूरा एकदम काई की जैसी लग जाती है, ये काफ़ी समय से रखे रहते हैं तो, तो इसको भी हम जो है ऐसे ही डीप करके रखेंगे। पूरा मैंने आपको दिखाया है और यहाँ पे मैंने वीडियो को बिल्कुल भी एडिट नहीं किया है, मैं आपको सीधा दिखा रही हूँ। इसका ऐसा इफेक्ट हो जाता है तुरंत ही दोस्तों। मैं यहाँ पे आपको ये दिखा रही हूँ ना, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा मेरे को, लेकिन आप जब इसे साफ़ करेंगे ना तो आप सिंक के पास ही ले जाकर इसको रख लेना। एक बर्तन को इसमें डीप कर देना और दूसरे बर्तन को इसको साफ़ करके जैसे इस पानी में से निकाल लेंगे ना, उसको साबुन लगा के हल्का सा घिसना आप घासने से, तुरंत ही चमक जाएंगे बर्तन। यहाँ पे मेरे को टाइम लगेगा क्योंकि मैं आपको एक एक चीज़ यहाँ पे अच्छे से दिखा रही हूँ, बता रही हूँ इसलिए। और यहाँ पे मैं बर्तन साफ भी नहीं कर सकती क्योंकि यहाँ पे मैंने ये सारा सामान जो है सेटअप पे किया हुआ है इसलिए। तो आप इसे किचन में ही रखना सिंक के पास में। जैसे ये पानी डालकर एक बार पानी में से निकाल लेंगे, तुरंत इसको घासनी से घस कर और कपड़े से, कॉटन के कपड़े से पोंछ लेना। एकदम ऐसे दिखेंगे आपको बर्तन जैसे आप अभी खरीद कर लाए हो। जैसे आप देख रहे होंगे प्लेट में पहले अक्सर दिख नहीं रहे थे कि इसमें क्या लिखा हुआ है, लेकिन जैसे ही हमने ये पानी डाला है एक एक अक्षर जो है अलग से दिखाई देने लगा है।
और जो ये प्लेट में डिज़ाइन है ना, इस तरह के बर्तन जब हम घासनी से या पीताम्बरी से चाहे कितने भी घिसते हैं तो वो साफ़ नहीं निकलते हैं, लेकिन इस पानी से तुरंत ही साफ़ हो जाते हैं। डिज़ाइन में जो है ना इसके भरा रहता है, चाहे कितना ही आप उसे घिसो वो जल्दी नहीं निकलता है, लेकिन जैसे ही आप इसके ऊपर पानी डालेंगे ना ये अपने आप साफ़ हो जाता है दोस्तों। तो इस तरीके से हमें साफ़ करना इस प्लेट को भी हम इस प्लेट में रखकर और इस पर थोड़ा सा आप चाहें तो वज़न रख दें या फिर थोड़ी सी देर अगर ये डीप हो रही है तो ऐसे ही आप रख सकते हो। ये देखिए टच होते ही एकदम साफ़ होने लगी है, तो मैं इसको ऐसे ही छोड़ूंगी और इसको उसके बाद में हमें साबुन लगा के, जो बर्तन साफ़ करने की साबुन होती है या लिक्विड होता है वो थोड़ा सा डालकर आप अच्छे से इसे बिल्कुल तीस सेकंड आपको मेहनत नहीं करनी है, बिल्कुल भी एक बार घासनी से हाथ फिराना है बस, इतने में ही ऐसे चमक जाएंगे बर्तन दोस्तों। और ये लोटे में आप बीच में निशान देख रहे हैं ना, इसमें क्या है हाथ अंदर तक नहीं जाता है। ये छोटा वाला लोटा है ना, ये अच्छे से साफ़ हो गया है एकदम, इसमें हाथ अंदर तक जाता है और बड़ा लोटा है इसमें अंदर तक हाथ नहीं जा पाता है, इसका मुँह जो है वो थोड़ा सा कम है इसलिए। तो उसको अच्छे से अगर आपका हाथ जाता है ना तो अच्छे से घिस लेंगे तो वो भी तुरंत ही साफ़ हो जाएगा दोस्तों। मैंने यहाँ पे ये जो बर्तन है ना इनको साफ़ करने के लिए आपको वीडियो में सही से दिखाया है, सारी चीज़ें दिखाई हैं। अगर आप इतने बर्तन साफ़ करेंगे तो ये समझिए कि दो मिनट भी आपको नहीं लगेगा, आप पूरे बर्तन साफ़ कर लेंगे। इसका जो पानी बचा हुआ था ना वापस से मैंने गर्म करके और जितने भी छोटे-छोटे बर्तन थे सारे साफ़ कर दिए हैं, एकदम चमक गए हैं सारे बर्तन दोस्तों। तो आप करेंगे तो बिल्कुल टाइम नहीं लगने वाला है। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आए ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि अभी त्यौहार आने वाले हैं तो सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
हाँ जी।